मेरा YouTube channel fantasy FDT11 पे आपका स्वागत है। आज मैं dream 11 में क्रिकेट की टीम प्रोवाइड करूंगा, जो है ACPL Kenya T20 cup का मैच है, जो है Nakuru Leopards versus Kisumu Python के बीच जो मैच है, मैं उसे का ही टीम प्रोवाइड करूंगा गाइस। तो मेरे साथ ये वीडियो लास्ट तक देखिए, मैं जो भी अपडेट दूंगा, जो भी सजेस्टेड प्लेयर के बारे में बोलूँगा, आप उसके हिसाब से आप खुद का भी टीम बना के जा सकते हो। तो गाइस यहाँ पर से डाफा बेट ACPL Kenya T20 Cup में आज का मैच यहाँ पर से नकारू लेपर्ड्स और किसुमू पाइथन्स के बीच मैच है, जो यह मैच स्टार्ट होंगे आज चार बजे से, जो यहाँ पर से Mombasa sports club ground Mombasa Kenya पे है। यहाँ पर से जो सिक्स मैच है केनिया टी ट्वेंटी कप का, जो आज के मैच यहाँ पर से नकारू लेपर्ड जो अपने फर्स्ट इनकाउंटर जो थिका हिपोस के साथ यहाँ पर से यहाँ पर से जो जीता था, और यहाँ पर से बाउंस बैक करने चाहेंगे क्योंकि यहाँ पर पे मोम्बासा राइनोस के साथ 46 रन से जीता था। तो मोम्बासा राइनोस के साथ जीता था, थीका हिप्पोस के साथ मैच हारे थे, तो दो मैच खेले था, एक मैच जीता था। और अदर हैंड पे किसुमू पाइथन जो अभी तक एक ही मैच खेला है, जो उनको हार मिला है, जैसे यहाँ पर से जो 114 रन भी कर ना पाए, 12 रन से मैच हार गया था नायरोबी लायंस के साथ। तो यहाँ पर से जो मिर्जा दनिश आलम जो आज का मैच स्टार्ट करेंगे यहाँ पर से, और NLS के साथ, और ये साथ में रही Vatsal, Nimesh Panchal, Morris Ouma wicket keeper batsman पे काफ़ी बढ़िया है। एजा ओटिनो यहाँ पर से उनका बैट्समैन है। एगुनी ओचियंग जो ऑलराउंडर है, पुष्कर शर्मा ऑलराउंडर है, वरज पटेल ऑलराउंडर बॉलर है, रोहित राकेश कुमार और अदरस सजवानी कैप्टन, और अभी पटेल स्टार्ट करेंगे। पिछले मैच में उतना अच्छा खास नहीं खेल पाए आदर्श सजवानी। तो यहाँ पर पे के I P से एलेक्स ओबांडा स्टार्ट करेंगे। मनीष कुमार अच्छा बैट्समैन है, अमित मेहरा अच्छा ऑलराउंडर है, सुरेश कुमार, मोहम्मद सुहाब, अक्षय अच्छा बॉलर है, मुकेश अच्छा बॉलर है, रोमान, हर्षित हिरानी, हितेंद्र संघावी काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर है, और हरेंद्र करवाई जो विकेट कीपर बैट्समैन है। तो गाइस मेरे ये वीडियो लास्ट तक देखिए, मैं पूरा अपडेट दूंगा कौन सा प्लेयर किस नंबर पे खेलेंगे, कैसा स्टैट है उनका। फर्स्ट है केराई और ओमा, ये दोनों में से ओमा काफ़ी important batsman plus wicket keeper, ये साथ में बैटिंग भी कर सकता है और ऊपर भी आएगा तो मैं उनको पिक करूंगा। बैटिंग ऑप्शन पे यहाँ पर से ओबांडा अच्छा चॉइस रहेगा, साथ में मनीष कुमार भी अच्छा चॉइस रहेंगे, तो मैं उनको दोनों को पिक करूंगा। अदर चॉइस पे आप बैट्समैन अगर पिक करने चाहेंगे यहाँ पर से आप वत्सल और पंचाल के साथ जा सकते हो। यहाँ पर से मुकेश अच्छा चॉइस रहेगा क्योंकि उनका प्रदर्शन भी अच्छा है, दो विकेट पिक किया है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे आज के मैच के लिए।
साथ में अठारह रन भी बनाए थे मुकेश ने। तो ये काफ़ी अच्छा ऑलराउंडर पिक भी हो सकता है, कैप्टन वाइस कैप्टन भी हो सकता है आज के मैच के लिए। अब आते हैं सजवानी, जो टीम का कप्तान है। पहले मैच अच्छा खेले थे, लेकिन लास्ट मैच में यहाँ पर से नौ रन बनाए थे, साथ में दो विकेट यहाँ पर से पिक किया था। उसके बाद यहाँ पर से नकारू लेपर्स के तरफ से जो खिलाड़ी रहेंगे मिर्जा दानिश आलम, ये थोड़ा सा बेटर ऑप्शन रहेंगे क्योंकि इनका प्रदर्शन 33 बॉल में 49 रन बनाए थे, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट चॉइस रहेगा। उसके बाद यहाँ पर से अमित मेहरा, ये अच्छा चॉइस रहेंगे क्योंकि 24 बॉल में 30 रन बनाए थे अमित मेहरा ने और यहाँ पर से दो विकेट भी पिक किया था। साथ में यहाँ पर से पुष्कर शर्मा को पिक करूँगा क्योंकि पुष्कर शर्मा भी अच्छा प्रदर्शन किया है, 23 बॉल में 41 रन बनाए थे और यहाँ पर से विकेट भी झटका सकता है। साथ में आते हैं संघवी, संघवी अच्छा चॉइस हो सकता है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक हो सकता है आज के मैच के लिए क्योंकि पिछले मैच में 12 बॉल में 19 रन बनाए थे, साथ में दो विकेट पिक किया था। तो अभी तक मैं नहीं पिक करूंगा, तो यहाँ पर से लाइनअप के बाद ट्राई कर दूंगा। यहाँ पर से ओटियनो भी अच्छा चॉइस हो सकता है आज के मैच के लिए। यहाँ पर से बॉलिंग ऑप्शन पे पिक करूंगा ओचियांग को, हर मैच में एक से दो विकेट पिक कर सकता है यह खिलाड़ी। उसके बाद व्रज पटेल पिछले मैच में तीन विकेट झटकाए थे, ये इंपॉर्टेंट है, मैं उनको पिक करूंगा। यहाँ पर से सौरभ कुमार है, राकेश कुमार है, अक्षय को काफ़ी इंपॉर्टेंट चॉइस है, मैं उनको पिक करूंगा। यहाँ पर से मैं और एक बार बोल दूंगा कि आप ओटीएनओ के साथ भी जा सकते हो क्योंकि ये दो विकेट पिक किया था पिछले मैच में, साथ में उनका दस रन था, तो ये भी अच्छा चॉइस हो सकता है गाइस। तो अभी तक ये मेरा टीम रहेगा। अभी तक मैं फाइनल टीम अपडेट कर दूंगा मेरा टेलीग्राम चैनल पे, जो डिस्क्रिप्शन पे लिंक आपको दिया हुआ है। Captain vice captain Danish Alam, Mirza Danish Alam, Amit Mehra, Pushkar Sharma और यहाँ पर से रहेंगे काफ़ी अच्छा choice Sajwani. Captain vice captain के ऑप्शन मुकेश भी अच्छा चॉइस आ सकता है। तो यहाँ पर से टॉस के बाद समझ आएगा कौन बैटिंग पे आएगा और बॉलिंग पे आएगा, उसके ऊपर भी निर्भर करेगा कैप्टन वाइस कैप्टन। तो अभी तक यहाँ पर से दानिश आलम को कैप्टन बनाए और वाइस कैप्टन यहाँ पर से पुष्कर शर्मा को बनाए। अभी तक ये मेरा टीम रहेंगे गाइस। फाइनल टीम में टॉस के बाद लाइनअप आने के बाद मैं अपडेट कर दूंगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे और कमेंट बॉक्स पे मिल जाएगा टेलीग्राम पे, मैं वहाँ पर फाइनल टीम प्रोवाइड कर दूंगा गाइस। आप ये सब मैच हेड टू हेड खेलिए, स्मॉल लीग खेलिए, ज़्यादा से ज़्यादा विन करेगा गाइस। ऑल द बेस्ट आज के मैच के लिए। Bye bye.